तो दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपसे DataWarehouseAnalyst के बारे में आपसे मैं डिस्कस करूंगा कि DataWarehouseAnalyst आखिर क्या होता है और इसको आखिर कैसे बना जाता है। इसके कोर्स के बारे में भी आपसे मैं इस वीडियो में डिस्कस करूंगा और साथ में मैं आपसे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में भी आपसे मैं इस वीडियो में डिस्कस करूंगा। हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हो Educational Words Touch channel. तो दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपसे DataWarehouseAnalyst के बारे में आपसे मैं इस वीडियो में डिस्कस करूंगा। तो दोस्तों अगर आपने 12th की क्लास को पास कर लिया है और अगर आपको ये जानना है कि 12th की क्लास को पास करने के बाद आखिर कौन-कौन से कोर्सेस होते हैं, तो मैंने उन वीडियोस का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। आप इस वीडियो के ख़त्म होने के बाद उन वीडियोस को भी ज़रूर देखिएगा। तो चलिए अब हम अपनी इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं कि आखिर DataWarehouseAnalyst आखिर क्या होता है। तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूं कि DataWarehouseAnalyst वह होता है जो डेटा को कलेक्ट, एनालाइज और माइंस करता है। तो डेटा वेयरहाउस का मतलब यह होता है कि जो डेटा होता है उसे एक स्थान में स्टोर करने का एक प्रकार का एक माध्यम होता है। तो एक माध्यम में डेटा को स्टोर करने के लिए कई प्रकार के हार्डवेयर का प्रयोग किया जाता है। तो किसी भी प्रकार का डेटा को किसी सर्वर में या किसी कंप्यूटर में स्टोर करना ही उसे डेटा वेयरहाउसिंग कहा जाता है। तो और भी कई सारे डिफरेंट डिफरेंट काम किए जाते हैं डेटा वेयरहाउस में, तो जो कि किसी कंपनी के ऊपर या तो किसी ऑर्गेनाइजेशन के ऊपर डिपेंड होता है। अभी आपसे मैं कोर्स के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं कि यानी आप इस कोर्स को कैसे कर सकते हो। तो DataWarehouseAnalyst अगर आपको बनना है तो इसके लिए दोस्तों आपको कंप्यूटर साइंस का आपको कोर्स करना पड़ेगा। तो सही शब्दों में आप Computer Science Engineering का कोर्स आप कर सकते हो, जो कि एक 4 वर्ष का कोर्स होता है। तो 4 वर्ष का कोर्स है, तो इसमें कुल 8 सेमेस्टर होते हैं और एक सेमेस्टर की जो लेंथ होती है वो 6 महीने तक होती है। तो वैसे तो आप कोई भी कंप्यूटर का कोर्स कर सकते हो, लेकिन अगर आप टेक्निकली जाना चाहते हो तो मैं प्रेफर करता हूं कि आप Computer Science Engineering को ही आप प्रेफर कर सकते हो। अभी आपसे मैं एलिजिबिलिटी के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं कि यानी आप इस कोर्स में किस प्रकार से एडमिशन ले सकते हो। तो इस कोर्स में एडमिशन लेने के लिए दोस्तों आपको 12th की क्लास को आपको पास करना होगा। अगर आपको बीटेक सीएससी में एडमिशन लेनी है तो इसके लिए दोस्तों आपको 12th की क्लास में फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथमेटिक्स का जो सब्जेक्ट है वो आपको कंपलसरी पढ़ना ही पड़ेगा। 12th की क्लास को पास करने के बाद आपको एडमिशन मिल जाएगा। तो दोस्तों इस वीडियो में मैंने आपसे DataWarehouseAnalyst के बारे में आपसे मैंने इस वीडियो में डिस्कस किया है। मुझे लगता है कि आपको इस वीडियो के माध्यम से काफ़ी अच्छी जानकारी आपको प्राप्त हुई होगी। लेकिन अगर आपको किसी भी प्रकार का कोई डाउट है तो दोस्तों आप नीचे मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो। नहीं तो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और भी कई सारे कोर्सेज के बारे में वीडियोस मिल जाएंगी, आप उन्हें वहां जाकर भी देख सकते हो। तो अंत में दोस्तों अभी आपको यह वीडियो कैसी लगी? अगर आपको यह वीडियो पसंद आई है तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हो और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। धन्यवाद।